हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे MUL vs ISL यानी मुल्तान और इस्लामाबाद की, जो हमें देखने वाले हैं आज ढाई बजे मैच इंडियन टाइम अनुसार। दोपहर का मैच है, ध्यान रखना, इसलिए वीडियो अर्ली आई है। उम्मीद करूंगा कि आप ये वीडियो फुल देखेंगे। टेलीग्राम पे अगर नहीं जुड़े तो जुड़ेंगे। सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो यार? सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन प्रेस करोगे, तभी तो मजे हमें आएंगे। ये आप देख सकते हो, कल हमारे यहाँ से ही ग्रैंड लीग विन किया है। इनफैक्ट परसों कहना चाहिए अब तो मुझे। तो यहाँ बहुत मजा आया यार, अपनी फैमिली में कोई ग्रैंड लीग जीते उससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो ये शनि साकिया भाई का मुझे मैसेज भी आया, आज शनिवार है और शनि को ही जीत गए भाई, ये क्या बात है। तो thanks भाई, लव you, ऐसे इनका मुझे मैसेज आया, फैमिली मेंबर फॉर थ्री इयर्स, बहुत अच्छा लगा। और ये वाला मैच था वेस्ट इंडीज़ और आयरलैंड वुमेन का, इसमें अगर आप देख सकते हो इनका विनिंग भी है और इन्होंने इसमें रैंक वन हासिल करी है, डेढ़ लाख रुपए जीते हैं फोर्टी नाइन लगा के। उन्नीस लाख लोगों में रैंक वन, भैया मजाक की बात नहीं है, उन्नीस लाख लोगों में रैंक वन लेके आना। और ये इनकी टीम थी, अगर आप देख सकते हो लगभग हमारी स्मॉल लीग टीम ही है, सीवीसी सेम है, Delany same, Imar same, Henry same, bowlers में बस इन्होंने कुनैल को रखा है और लिया पॉल को, बाकी नौ प्लेयर डिट्टो सेम है, सिर्फ दो प्लेयर चेंज थी इनकी, बाकी पूरी टीम एकदम सेम है। एक दो चेंजेस करके आप भी ग्रैंड लीग में ऐसी रैंक ला सकते हो, ये सोचो जरा, ठीक है। और ये इनका मुझे कमेंट भी आया था कि भैया मेरा ज़रूर यहाँ पे शेयर करना, तो भाई मैंने आपकी बात रख ली, आपने बोला मैंने शेयर कर दिया फोरकास्ट फैमिली से। अगर आप यहाँ पे दोस्तों नहीं जुड़े, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, जरूर जुड़ जाएं। बहुत अपडेट आते हैं जो आपको बहुत हेल्प करेगी फैंटेसी में और आप एक अच्छे प्लेयर बनते जाएंगे, स्किल आपका इतना बढ़ेगा, आप बहुत अच्छा खुद ब खुद करने लगेंगे। सो जरूर हमारे टेलीग्राम पे जुड़े और यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। अब हम करेंगे मैच की बात दोस्तों। ये मैच खेला जाने वाला है मुल्तान के होम ग्राउंड पे। अभी तक मुल्तान और कराची बहुत हैवीली यूज्ड हुआ है, ये मैच भी आपको मुल्तान में होते हुए देखने को मिलेगा। Good track to bat on दोस्तों, रन होते हैं यहाँ पे। मैं आपको बता दूं कि पिछले कुछ मैचेस में आपको देखने को मिले डिसेंट अमाउंट ऑफ रन। एक सेकंड मैच में यहाँ पे लो स्कोरिंग मैच था, लेकिन ये वाला जो है आफ्टरनून कंडीशन है दोस्तों। आफ्टरनून में थोड़ा सा मेरे को लगता है बॉलर्स भी गेम में रहेंगे, रात को ड्यू भी आती है, वो ड्यू फैक्टर नहीं रहेगा, तो हो सकता है थोड़ा सा यहाँ पे वो हो जाए, एक कह सकते हो न्यूट्रल की तरफ मूव कर जाए पिच बल्लेबाजी से, ये थोड़ा देख के चलना होगा, ठीक है, क्योंकि दोपहर का मैच है, ये फर्क पड़ जाता है। पिच तो हमें पता है अच्छी है, बट कंडीशंस दोपहर के हैं तो ड्यू सेकंड इनिंग्स में तो नहीं आएगा। तीन मैच देखने को मिले आपको, तीन मैच में क्या हुआ है उस पर नजर डालते हैं। पहला मैच हाई स्कोरिंग, बारह में से तीन विकेट स्पिन, सात फास्ट। Then यहाँ पे जो अगला मैच हुआ एक सौ दस ही कर पाई क्वेटा की टीम, मुल्तान ने एक सौ ग्यारह किए, यहां पर इजी आप कह सकते हो चेज हुआ, दस फास्ट। Then अगला match again high scoring, Multan ने दो सौ दस कर दिए, तगड़ा खेल के आए थे, तेरह में से आठ फास्ट, चार स्पिन, एक रन आउट हुआ इस मैच में। कुल मिला के छत्तीस विकेट गई हैं दोस्तों, इन छत्तीस में से पच्चीस विकेट फास्ट, आठ स्पिन। क्लियर देख रहे हो, पच्चीस अगर फास्ट को विकेट मिली है तो आप ये क्लियर समझ सकते हो, छत्तीस में से पच्चीस फास्ट को मिले तो फास्ट का तो भैया क्लियर एडवांटेज है।
वही यहाँ पे आपको देखने को मिला है। हालांकि दोपहर के गेम में स्पिनर भी गेम में आ सकते हैं, पर कितने ज्यादा कहना मुश्किल है। अब तीन मैच भी हो गए, अगर यूज्ड विकेट हुई स्पिनर्स को थोड़ा गेम में आपको यहाँ पे आते हुए समझ सकते हो, ठीक है दोस्तों। दोनों टीम्स ने आपस में खेले ग्यारह मैच, हेड टू हेड में ग्यारह मैच देखने को मिले हैं। छह उसमें से जीती है मुल्तान, पांच जीती है दोस्तों यहाँ पे इस्लामाबाद की टीम पिछले दो साल, लेकिन कहानी ये सीरी की दोनों यहाँ पे मुल्तान की टीम जीती। सो यहाँ पर अगर आप ये वाला मैच देखोगे, इजीली मुल्तान ने विन किया था एक सौ पांच पे इस्लामाबाद को रोक के छह विकेट के साथ, ठीक है। ये बॉलिंग मैच हुआ था, बॉलिंग विकेट थी, ठीक है। लियम डॉसन पास इस मैच में तीन विकेट थे, इमरान ताहिर दो विकेट, आसिफ अफरीदी दो विकेट। अब ध्यान मत दो, उस टाइम स्पिन बहुत चली थी, अब ऑलमोस्ट ये प्लेयर्स है ही नहीं, ठीक है। रिजवान ने इक्यावन किए थे, बस इस पर फोकस करो, इमरान ताहिर तो है ही दूसरी टीम में, ठीक है। शादाब खान इक्यानवे इन बयालीस बॉल्स दोस्तों, Tim David इकहत्तर इन उनतीस बॉल्स, राइली रसो उनहत्तर, सड़सठ not out माफ करना यहाँ पे हैं, शान मसूद तैंतालीस, खुशदिल शाह चार विकेट। ये मैच अच्छे से याद है, खुशदिल शाह हमारे वाइस कैप्टन थे, शादाब हमारे कैप्टन थे। रिमेंबर द मैच, बहुत ही अच्छा मैच था ये फोरकास्ट फैमिली के लिए, ठीक है। अब हम यहाँ पे अगर आगे आते हैं तो दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे हेड टू हेड में टॉप प्लेयर्स कौन है। तो हेड टू हेड में शान मसूद का रिकॉर्ड अच्छा है, सेवन मैच में एक सौ अठहत्तर है विद वन हाफ सेंचुरी। यहाँ पे एक सौ अड़सठ ही है सिर्फ रन, यहाँ पे हुसैन तलत के आठ मैच में एक सौ अड़सठ, इकतीस का एवरेज है, जो हुसैन तलत को एक अच्छा प्लेयर बना देता है। देन दोस्तों शादाब खान है, दस मैच में एक सौ चौसठ, तेईस का एवरेज, दो हाफ सेंचुरीज है। रिजवान पांच मैच में एक सौ साठ, चालीस का एवरेज है, ठीक है। जेम्स विंस के चार मैच में एक सौ सैंतालीस है और आसिफ अली के ग्यारह मैच में एक सौ पंद्रह। बॉलिंग में इमरान ताहिर पे ध्यान मत दो, ठीक है, इमरान ताहिर तो अब खेलने नहीं वाले इस मैच में। शादाब खान पे जरूर ध्यान दो भैया, दस मैच में दस विकेट है, फहीम नौ में नौ विकेट है, इमाद भट्ट चार में छह, खुशदिल शाह सात में पांच और रुम्मन रईस तीन में पांच विकेट, ठीक है। दोस्तों यहां पर मैं आ गया हूं ताकि आप आराम से देख लो कि रिसेंट फॉर्म क्या है, प्लेयर रोल्स क्या है हर प्लेयर का, हर एक प्लेयर का रोल का लिखा गया है, हर प्लेयर का रिसेंट फॉर्म लिखा गया, जिसका भी आप देखना चाहो देख सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है। इजीली मान लो कि आपको यहाँ पे देखना है, लेट से, क्योंकि अभी गस एंटीसन अवेलेबल है, मैं बता देता हूँ, राइट आर्म मीडियम पेस है, ठीक है। ये इनका रिसेंट फॉर्म है zero zero one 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 two one wicket, ठीक है। ऐसे आप देख सकते हो रिसेंट फॉर्म। अब यहाँ पे रिसेंट फॉर्म के बाद हम देखेंगे लास्ट मैच की स्कोरिंग, जिसमें पॉल स्टर्लिंग ने केवल किए थे चार रन। पॉल स्टर्लिंग है तो इंपॉर्टेंट प्लेयर, लेकिन किए थे सिर्फ चार रन। नवाज ने सात रन किए थे, इमर्जिंग प्लेयर है इनके। राजीव ड्यूसन इकतीस, कॉलिन मनरो अट्ठावन, चौवालीस आजम। यहां पर मैच पलटा था, यहां पर इन्होंने मैच चेजिंग कर ली थी अच्छी बॉलिंग करने के बाद। बॉलिंग में टॉम क्यूरैन लाजवाब थे, टॉम क्यूरैन ने विकेट निकाली, फहीम ने एक विकेट निकाली। अगर आप देखना चाहो बॉलिंग इनकी आराम से, टॉम क्यूरैन को दो विकेट मिले थे, जिसमें आप देखो टॉम क्यूरैन का नाइनटीन्थ और सेवनटीन्थ ओवर है, ट्वेंटी ओवर डाला था हमारे डिफरेंशियल प्लेयर रुमन रईस ने, ये भी हमारे डिफरेंशियल थे, दो विकेट लेके गए थे, मेरे को बहुत अच्छा जितवाया इन्होंने। वसीम को दो विकेट मिले थे, सिर्फ शदाब को विकेट नहीं मिला था जो हमारे कैप्टन थे, बट बाकी प्लेयर्स की वजह से मैच जीते थे हम। फहीम अशरफ ने भी विकेट निकाला था, ये भी हमारी टीम में थे। तो ओवर्स किसने कौन सा किया ये भी देखना इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हम यहाँ पे देखेंगे कि फुल स्टैट्स प्लस इन्फो क्या है इन टीम्स के, ताकि आप फुल स्कोर कार्ड देखने के बाद ये भी समझ पाओ करियर स्टैट्स देखने इंपॉर्टेंट है। फुल यहाँ पे आपको करियर का रिकॉर्ड दिख रहा है just before the start of PSL. Let's say कि आप यहाँ पे रीड करना चाहते हो इनका रिकॉर्ड, तो भैया सोहेब मकसूद एक सौ छियासठ मैच में एक सौ अट्ठावन इनिंग्स, अड़तीस सौ छत्तीस रन, सत्ताईस का एवरेज है।
24 हाफ सेंचुरीज भी हैं और 6 विकेट भी हैं। हालांकि अब बॉलिंग कम करते हैं, पहला मैच खेले नहीं, अगर खेलते हैं तो खराब ऑप्शन नहीं है। नाउ हम आ गए हैं दोस्तों यहाँ पर बॉलिंग पे। इनके बॉलिंग के full stats plus info. Hasan Ali 155 match एक सौ सत्तानवे विकेट, फिर भी लास्ट मैच नहीं खेले, ठीक है। अब इनके लास्ट ईयर के परफॉर्मेंस देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। एलेक्स हेल्स अभी अवेलेबल नहीं है, 26 फरवरी को आएंगे पाकिस्तान खेलने, ठीक है, वो भी मन किया तो। बाकी यहाँ पे आजम खान है, दो हाफ सेंचुरी। शदाब पास अच्छा रिकॉर्ड है यहाँ पे, स्टर्लिंग का डिसेंट रिकॉर्ड है। स्टर्लिंग ने देखोगे 33 के एवरेज से दो हाफ सेंचुरीज मारी है लास्ट ईयर। बाकी मनरो का रिकॉर्ड अच्छा है, 82.5, दो हाफ सेंचुरीज है। गुरबाज अभी अवेलेबल नहीं है। आसिफ अली ठीक ठाक खेले थे, 13 का एवरेज है। फहीम अच्छा खेले थे, एवरेज 30 है, बट इनको बल्लेबाजी कम मिलती थी। अब शदाब को देख लो, शदाब ने 9 मैच में 19 विकेट निकाली थी, फहीम ने 10 में 19, हसन अली 9 में 9, मोहम्मद वसीम 8 में 8, आसिफ अली को सरप्राइज बॉलर स्पिन के तौर पे ले आए थे, 2 विकेट निकाल गए थे, मुबाशिर 7 में 1 और जीशन जमीर 2 में 1 विकेट। अब हम देख रहे हैं मुल्तान के player roles plus recent form. मैं साइड पे आ जाता हूं ताकि आप इजीली देख पाए। आपको हर एक प्लेयर का यहाँ रिसेंट फॉर्म भी देखने को मिल जाएगा, प्लस आपको roles just before the start of the PSL ये रिसेंट फॉर्म मैंने लिखी थी। अब दोस्तों हम यहाँ पे देख रहे हैं जो इनकी 11 खेल रही है और इनके यहाँ पे क्या कारनामे रहे हैं। For example Rizwan mister consistent 75 28 66, ठीक है। शान मसूद 35 3 20, ठीक ठाक खेले हैं। रसऊ पहला मैच नहीं खेले, अगले दोनों में 70 प्लस, ठीक है। डेविड मिलर 25 23, कायरन पोलार्ड 20 15। लास्ट मैच में इनके फिनिशर को खुशदिल शाह को बल्लेबाजी मिली नहीं। उसके अलावा ब्रेथवेट हैं, उसामा मीर, अब्बास अफरीदी, सामिन गुल और मजेदार बॉलर एहसान उल्लाह, जिन्होंने मजेदार यहाँ पे बॉलिंग करी है, टूर्नामेंट के बेस्ट बॉलर रहे हैं अभी तक। बाबर को भी आउट किया था पहली ही गेंद पे एलबीडब्ल्यू मार के। एहसान उल्लाह पूरे ओवर करते हैं, सेवनटीन्थ नाइनटीन्थ ओवर भी था, 10 विकेट निकाल चुके हैं 3 मैच में, ठीक है, विच इज फिनोमिनल। कार्लोस को 1 विकेट मिला पिछले मैच में, खुशदिल ने 2 ओवर डाले पिछले मैच में, पहले 2 मैचेस में ओवर नहीं डाला था। पोलार्ड को 1 ओवर मिला मैच का 10th ओवर। समीन गुल ने 2 ओवर डाले थे, थोड़े महंगे साबित हुए थे। पहला मैच विकेटलेस, दूसरे में 2 विकेट, तीसरा विकेटलेस, ठीक है। देन दोस्तों यहाँ पे अब्बास अफरीदी अगेन एक और राइट आर्म फास्ट, इन्होंने भी ओवर किए थे, विकेट मिले भी हैं इनको। उसामा मीर को यहाँ पे दोस्तों विकेट काफी मिले, हर मैच में विकेट चटकाई है इन्होंने। पहले मैच में आई थिंक 2, दूसरे में 1, तीसरे में 3 विकेट, ठीक है। लेकिन तीसरे में मैक्सिमम लोग इनको ड्रॉप करके आए थे क्योंकि सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग आई थी, जो कि ड्यू के साथ देखोगे अच्छी बॉलिंग कर जाए कोई स्पिनर तो वो भैया बहुत बढ़िया है। बाकी left arm orthodox Akeal Hosein last match खेले नहीं, दहानी इंजर्ड हो चुके हैं, ठीक है। अकील हुसैन अच्छे प्लेयर है, अगर खेलते हैं इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। अब आप देख रहे हो फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का रोल आपको देखने को मिल चुका, आपको रिसेंट फॉर्म देखने को मिल चुकी है, अब मिल रहा है पूरा स्टैट्स, ठीक है। Just before the start of the PSL this was written for you guys. Multan के अब 3 मैच हो गए, आई एक्सपेक्ट आप ये सब समझ चुके हैं। यहाँ पे बॉलिंग के भी एक बार आप देखना चाहो फुल स्टैट्स इन्फो देख सकते हो। अब जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट आते हैं वो आते हैं मुल्तान के लास्ट ईयर के स्टैट्स। वही नाम रिजवान मसूद, टिम डेविड अगर आएंगे बढ़िया है, सऊ खुशदिल शाह, वही नाम जो हम कहते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में आते हैं। बॉलिंग में दहानी इंजर्ड है, Khushdil Shah last year regular bowling करके विकेट निकाले थे। इसके अलावा अब्बास अफरीदी हैं, एहसान उल्लाह लास्ट ईयर 2 ही मैच खेले थे, इस साल तो भैया तोड़ फोड़ कर रहे हैं, 3 मैच में ऑलरेडी 10 विकेट निकाल चुके हैं। और डोमेस्टिक मैचेस हमने देखे थे भैया, तभी मैंने आपको पहले ही मैच में कह दिया था गेम चेंजर है बहुत बड़े, दूसरे तीसरे में लिया भी और हम जीते भी हैं इनकी वजह से, जबकि दूसरे में 30% सिलेक्शन था, 5 विकेट निकाले थे उस मैच में। सो मैचअप्स पे नजर डालते हैं।
मोहम्मद वसीम ने इस्लामाबाद के पेसर ने मोहम्मद रिजवान को दो बार आउट किया, बाकियों के किसी प्लेयर ने आउट नहीं किया। सो मोहम्मद रिजवान अगर तंग हो रहे हैं, मोहम्मद वसीम से हो रहे हैं। इनके ओपनिंग पार्टनर फहीम अशरफ पे एक बार आउट है, शदाब खान पे एक बार आउट है, हसन अली पे एक बार आउट है। डेविड मिलर की बात करूं, टॉम क्यूरैन पे तीन बार आउट है, फहीम अशरफ पे आउट है, शदाब पे तीन बार आउट है, जिसमें दो बार टी ट्वेंटी है, एक बार वनडे। हसन अली ने इनको एक बार आउट किया है। पोलार्ड भैया शदाब के आगे तीन बार शिकार, हसन अली के आगे एक बार, दो दो बार रुमन रईस और फहीम पे। रुमन रईस ने इनको उन्नीस गेंद में केवल चौबीस रन करने दिए और ये डेथ का कंपेरिजन है, तो काफी बढ़िया किया रुमन रईस ने इनके आगे, और ये आज भी देखने को मिल सकता है। दोस्तों खुशदिल शाह शदाब खान पे एक बार आउट हुए हैं, हसन अली पे एक बार आउट हुए हैं। राइली रिसो इंपॉर्टेंट है, किस पे आउट हो रहे हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, फिर भी शदाब खान के आगे चार विकेट, ये शदाब की क्वालिटी दिखाता है। रुमन रईस ने भी तंग किया, बाकियों ने नहीं किया, ठीक है। इनका नॉर्मल है, शदाब के आगे एक बार वनडे में आउट, कार्लोस ब्रैथवेट फहीम पे आउट है, टॉम क्यूरैन पे आउट है, बाकियों के आगे नॉर्मल है, लेकिन हसन अली पे भी एक बार आउट हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर कायरन पोलार्ड ने जीरो बार आउट किया स्टर्लिंग को, लेकिन दो बार अकील हुसैन ने किया है, ठीक है। वनडे में है, लेकिन पॉल स्टर्लिंग उनके आगे स्ट्रगल किए हैं। मनरो सात बार ब्रेथवेट के आगे, दो बार कायरन पोलार्ड, दो बार अकील हुसैन के आगे, एक बार मोहम्मद इलियास के आगे आउट हुए हैं, ठीक है। देन यहाँ पे राजीव एंड एड्यूसन दो बार पोलार्ड का शिकार है, बाकियों के आगे नॉर्मल, ज्यादा खेले नहीं है, पीएसएल का पहला सीजन है इनका। उसामा मीर ने एक बार, पोलार्ड ने एक बार और खुशदिल शाह ने एक एक बार आउट किया है शदाब खान को। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लास्ट मैच में नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है थ्री डाउन नहीं आ सकते, आ सकते हैं जब भी जरूरत पड़े टीम को। टीम के लिए खेलने वाला खिलाड़ी शदाब हमेशा इंपॉर्टेंट रहेगा। देन दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं एलेक्स हेल्स तो दोस्तों खेलेंगे नहीं, कांटा लगा देते हैं। आजम खान कार्लोस ब्रेथवेट के आगे दो बार आउट है, ठीक है। खुशदिल शाह के आगे एक बार, आसिफ अली एक बार, उसामा मीर दो बार, समीन गुल एक बार, पोलार्ड एक बार, खुशदिल शाह एक बार, अकील हुसैन के आगे। अकील हुसैन के सामने भी स्लो खेले हैं, खुशदिल के आगे तेज खेले हैं, पोलार्ड ने रन ही नहीं करने दिया। समीन गुल को चौके छक्के लगाकर आउट हुए हैं, ये ध्यान रखना। उसामा मीर के आगे एक बार आउट हुए हैं। ब्रेथवेट और पोलार्ड एक एक बार शिकार बने हैं, इनफैक्ट टॉम क्यूरैन शिकार बने हैं ब्रेथवेट और पोलार्ड का एक एक बार, ठीक है। टॉम क्यूरैन वैसे क्वालिटी ऑलराउंडर हैं, तो ध्यान रखना होगा उनका भी, अच्छे प्लेयर हैं। दोस्तों हम अब अपनी टीम करने आए हैं। टीम में आपको दिखेगा सबसे पहला विकल्प मोहम्मद रिजवान का, बहुत ही अच्छे विकेट कीपर है, ओपनिंग पे भी है, तीनों मैच में कंसिस्टेंसी के साथ इन्होंने रन किए, डेफिनेटली आपको रिकमेंड करूंगा आपकी टीम में, और मैंने लिया भी है। देन आजम खान है, डेफिनेटली वन प्लेयर जिन्होंने लास्ट मैच में हमने गेम चेंजर नेम किया था, क्यों किया था आपने मैच में देख लिया। पावर हिटर है, मिडल ऑर्डर में आके अच्छे खासे कर सकते हैं काम, और कैचेस भी तो ले ही सकते हैं, स्टंपिंग तो कर ही सकते हैं इस्लामाबाद के लिए। Gurbaz not available right now, ठीक है, अभी यूएई अफगानिस्तान की सीरीज में बिजी है। देन रसऊ दो मैच में सत्तर प्लस किए हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। देखो दोपहर का मैच है, आप रिस्क लेना चाहो ले सकते हो, नौ परसेंट ने इनको ड्रॉप किया है, अगर ये फेल होते हैं वो नौ परसेंट को डायरेक्ट एज मिलेगा, बिल्कुल रिस्क ले सकते हो। मैंने अभी रसऊ को लिया है। कॉलिन मनरो सेवेंटी फोर परसेंट सिलेक्शन है क्योंकि लास्ट मैच फिफ्टी, लेकिन आए थे टू डाउन, मैं भी अभी लेकर चला हूँ। राजीव एंड ड्यूसन वन डाउन आए थे, कंसिस्टेंट खिलाड़ी है, मैं लेके चला हूँ, बल्लेबाजी में बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर हैं इस मैच में।
शान मसूद पे अभी मैंने रिस्क लिया ड्रॉप करने का, टेक्निकली साउंड है, वैसे लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है, भी मैंने रिस्क लिया ड्रॉप का। कायरन पोलार्ड वैसे तो थ्री डाउन आ रहे हैं, एक आधा ओवर कर जाए, कैचिंग पोजीशंस में रहते हैं, लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ पे आपको ऑलमोस्ट डेविड मिलर मिलते हैं और पोलार्ड, वरना मिलर कई बार मिड विकेट पे होते हैं। दोनों कैचेस करते हैं, Miller two down, Pollard three down, Pollard can also bowl, जैसे लास्ट मैच में एक ओवर डाला था। स्टर्लिंग ओपनिंग पे है, बिल्कुल आप अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो। लास्ट मैच फेल हुए थे, इस्लामाबाद पास ज्यादा बॉलिंग विकल्प नहीं थे, छठे बॉलिंग विकल्प भी यही थे, तो अगर किसी का ऑफ डे जाता है बॉलिंग भी कर सकते हैं, बाकी डिपेंड करेगा लाइनअप पे। लास्ट मैच में ये छठे बॉलर थे। एलेक्स हेल्स और आसिफ अली, ठीक है, दोनों अच्छे प्लेयर है। एलेक्स हेल्स अवेलेबल नहीं है, आसिफ अली बहुत नीचे आते हैं, तो इनकी बात ही खत्म। नवाज आ गए थे टॉप ऑर्डर में, लेकिन कुछ किया नहीं था। इनके रिसेंट स्टैट्स अच्छे थे, मैंने आपको दिखाए थे, ठीक है, रिसेंट स्टैट्स अच्छे थे, इसी वीडियो में दिखा रखे हैं। टिम डेविड, सोहेब मकसूद और उस्मान खान, इनमें बहुत टैलेंट है भैया तीनों प्लेयर्स में। Maqsood is experience, Usman Khan and Tim David are future players, लेकिन टिम डेविड का देखोगे अभी अवेलेबिलिटी का इशू है। सोहेब मकसूद लास्ट मैच खेले नहीं, उस्मान खान पहला मैच खेले जल्दी आउट हुए, अगले दो खेले नहीं, ठीक है। ऑलराउंडर पे मैं आ गया हूँ। ऑलराउंडर पे मुझे शदाब चाहिए ही चाहिए, इंपॉर्टेंट है, लेग स्पिन करते हैं, बढ़िया बल्लेबाज है। लास्ट मैच में कुछ पॉइंट नहीं है बट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। बल्लेबाजी में नीचे आए, मतलब आए ही नहीं इनफैक्ट, ठीक है, लेकिन गेंदबाजी बहुत बढ़िया करते हैं और लास्ट मैच में चाहे विकेटलेस हो, इनको बैक करना इंपॉर्टेंट है। Carlos Brathwaite, remember the name, हमेशा गेंदबाजी से कुछ ना कुछ करते हैं, बहुत बेस्ट फॉर्म में है। रिसेंट रोल्स में इनकी, जब मैंने आपको रिसेंट प्लस यहाँ पे रोल्स दिखाए थे वहां पे देखना कितना बढ़िया इनका फॉर्म था, दो दो तीन तीन विकेट निकाल रहे हैं, प्लस बल्लेबाजी में भी कुछ ना कुछ कर सकते हैं। फहीम अशरफ एज ऑलराउंडर इंपॉर्टेंट है, चार ओवर करते हैं, साथ में बल्लेबाजी भी आपको देते हैं। खुशदिल शाह ने लास्ट मैच में कुछ ओवर कर लिए, खराब नहीं है, ट्राई कर सकते हो। Moeen Ali is not available, Anwar Ali खेलेंगे तो ठीक ठाक है, बाकी के प्लेयर्स में मेरे को लगता नहीं कोई लेने वाला है। अबाद बट फास्ट बॉलर है ठीक ठाक, Mubashir Khan spinner plus batsman, but खेलने के कम चांस हैं। एहसान उल्लाह भैया काफी शानदार बॉलर है, पिछले तीन मैच में दस विकेट, बाबर को पहली गेंद पे अगर एलबीडब्ल्यू कर रहे हो आप में कुछ खास बात है, और एहसान उल्लाह ने बेस्ट बॉलिंग करी है इस टूर्नामेंट में, इजीली नंबर वन, ठीक है। टॉम क्यूरैन मेरी नेक्स्ट चॉइस है, थोड़ी सी बल्लेबाजी भी करते हैं, डेथ में गेंदबाजी करते हैं, सत्रहवां उन्नीसवां ओवर था, लेकर चलना इंपॉर्टेंट है। उसामा मीर को आप ले सकते हो, बढ़िया बॉलर है, कहीं ना कहीं गेम में आपको रखेंगे। पिछले तीन मैचेस में हर मैच में विकेट है, तीन मैच में छह विकेट निकाली है इन्होंने, ठीक है, ले सकते हो। मोहम्मद वसीम को मैं लेके चल रहा हूँ, इस्लामाबाद के एक और पेसर। लास्ट मैच में भी मैंने बैक किया था, दो विकेट थी, लेकिन लास्ट मैच में मैंने रुमन रईस को भी लिया था, इन्होंने ज्यादा पॉइंट दिए थे। बट इस मैच में ट्वेंटी ओवर डालने वाले रुमन रईस पे मैं रिस्क ले रहा हूं, अगर आपको लेने हैं आपको किसी और को ड्रॉप करना पड़ेगा। इसकी टीम में जो इस्लामाबाद की टीम है, मैंने यहाँ पे टॉम क्यूरैन, वसीम और इवन यहाँ पर एक आधा ऑलराउंडर में भी बॉलर उठाया, जैसे शदाब खान और फहीम अशरफ। तो अगर आपको लगता है यार पांचों ही बॉलर चाहिए, उसी केस में करना अगर इनकी पहले बॉलिंग हो इस्लामाबाद की। मैंने लास्ट टाइम पांचों लिए थे, शदाब को छोड़ के सबको विकेट मिला था, ठीक है, रुमन रईस को ले सकते हो। बाकी अकील हुसैन बढ़िया प्लेयर है अगर खेलते हैं तो। दोस्तों यहाँ पर फिर आपके पास ऑप्शंस तो बहुत है, समीन गुल का भी ऑप्शन है, लास्ट मैच से कुछ नहीं किया बट प्लेयर अच्छे हैं, हसन अली खेलते हैं तो अच्छे हैं, बाकी विकल्प बहुत है बट इनमें जाने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। गस एटकिंसन अच्छे हैं अगर खेले तो, जीसन जमीर भी ठीक है, बाकी इलियास भी ठीक है, ऑप्शंस तो बहुत है बट सबको ले नहीं सकते। अगर कोई खेलेगा मैं आपको बता दूंगा, बट खेलने के चांस कम ही है। सो फाइनल प्लेयर मैंने ऑलरेडी आपको बता रखे थे, मोहम्मद वसीम साथ ही मैं गया हूँ। ये मेरा टीम का प्रीव्यू आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों, टीम का प्रीव्यू अब आप मेरे देख सकते हो।
जहां आपको लगता है चेंज करने की जरूरत है खुद से आप चेंज कर लोगे। ये मेरी टीम का प्रीव्यू बनता है। इसमें कैप्टनसी मैंने अपनी फिर से रिस्क लेते हुए शादाब खान को दी है, चार ओवर करेंगे, बल्लेबाजी करना भी जानते हैं। वाइस कैप्टनसी मैंने फिलहाल रिजवान को दी है। मैं रिस्क लेके इसको रिवर्स कर सकता हूँ, रिस्क नहीं, इनफैक्ट ज़्यादा सेफ हो जाएगा अगर रिवर्स करूंगा तो। ये चीज़ आप देख के चलना, इफ यू वांट रिस्क आप ये कर सकते हो, अगर आपको सेफ जाना है आप इसका रिवर्सल कर सकते हो, ठीक है। अभी मेरी ये टीम है, बट मेरी फाइनल टीम आपको कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम पे। सो अगर आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से आइए टेलीग्राम में जुड़ जाइए। सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो, ऑल नोटिफिकेशन बटन ऑन करो। मिलूंगा आपको अगली वीडियो में।